बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं Rasheed_Uz_Zafar और आप कैसे हैं? Urdu With Rasheed_Uz_Zafar के साथ मेरा जो अगला मौजू है वो है साल दोम उर्दू सिलेबस सीरीज़ में रमूज़ औकाफ और उसका इस्तेमाल। स्टूडेंट्स, ये मारूजी सवाल है, पाँच नंबर का आता है और ये मिनटों सेकंडों में हो जाता है और आप लोगों ने इसको एक लेक्चर को अच्छे तरीके से आपने समझ लेना और उसके बाद इंशाल्लाह मुझे पूरा यकीन है और मुझे अल्लाह पे भरोसा है कि इंशाल्लाह आप लोग इसको, इस पांच नंबर्स को मुकम्मल तौर पे महफूज कर लेंगे, ठीक है। और स्टूडेंट्स, रमूज़ औकाफ के हवाले से मैं ये और भी बात करूंगा कि रमूज़ औकाफ जो है वो अरबी ज़ुबान का मुरक्कब है, अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है ये। Ramooz जो है वो रम्ज़ की जमा है और रम्ज़ अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ जिसके मानी है इशारा, ठीक है। रम्ज़ जो है वो अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है और इसके मानी है इशारा, और औकाफ जो है वो वक्फ की जमा है, अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके मानी है ठहराव के, ठीक है। स्टूडेंट्स, यानी कि ऐसे आप लोग यहां पे कह सकते हैं कि रुकने के इशारे, ठहराव के इशारे, जिस तरह हमारे सिग्नल्स होते हैं रुकने के, येलो सिग्नल होता है जिसमें हम तैयार हो जाते हैं, रेड सिग्नल होता है जिसमें हम रुक जाते हैं, और ग्रीन सिग्नल होता है जिसमें हम लोग चल पड़ते हैं। तो ये बच्चों बच्चों को भी इन चीज़ों का पता है। लेकिन स्टूडेंट्स, मैं एक और चीज़ ये कहूं कि जिस तरह गुफ्तगू के दौरान चेहरे के तासुरात, आवाज़ का उतार चढ़ाव, हाथों की हरकत, सकनात और चेहरे के जज्बात व एहसासात की जो बेसिकली अक्कासी की जाती है बोलने के साथ साथ, इसी तरह स्टूडेंट्स दुनिया की हर ज़ुबान में ये रमूज़ औकाफ जो है राइज हैं और कुरान मजीद इसकी सबसे बड़ी मिसाल है। आप किसी अरबी आलिम, अरबी फाजिल और कुरान के आलिम से अगर आप पूछें, बल्कि अमूमी तौर पे हमें भी पता है इस बात का कि अगर हम रमूज़ औकाफ का ख्याल ना रखें कुरान मजीद में तो हम मानी और मफहूम को कहाँ से कहाँ ले जाएं, ठीक है। तो जिस तरह के से एक मिसाल बड़ी आम है कि कमांडर ने कहा उसे रोको मत जाने दो, तो अगर यहां कमांडर ने कहा उसे रोको, इसके बाद सकते की अलामत लग जाए, यानी वक्फ की अलामत लग जाए, रुकने की अलामत लग जाए, तो क्या बनेगा? कमांडर ने कहा उसे रोको मत जाने दो, देखिए मैंने थोड़ा सा स्टे लिया, और अगर मैं मत के बाद लगा दूं, रोको के बाद मत के बाद मैं अगर Sakta लगा दूं, तो ये फिर इबारत जुमला कहां से कहां पहुंच जाएगा। कमांडर का हुक्म जो है वो बिल्कुल उल्ट हो जाएगा। कमांडर ने कहा उसे रोको मत जाने दो, तो वो चला जाएगा, ठीक है। तो ये चीज आपने अपने ज़हन में रखनी है। और मैंने इसकी एक छोटी सी एक तारीफ भी लिखी है कि रमूज़ औकाफ वो अलामात और इशारे हैं कि जो जुमले में कहीं ठहराव, गम, खुशी और तफसील देने के लिए लगाए जाते हैं ताकि पढ़ने वाला तहरीर को बासानी समझ सके, ठीक है। और इसके बगैर तहरीर में निखार बिल्कुल भी नहीं आता है, ठीक है।
और स्टूडेंट्स, रमूज़ औकाफ बेसिकली मैंने आपको बताया मुरक्कब है, और साथ में मैं ये भी आपको बता रहा हूं कि रमूज़ औकाफ जो है साल दोम में मारूजी पर्चा जो होता है बीस नंबर का, उसमें पांच नंबर का सवाल आता है, मसादिर के साथ रमूज़ औकाफ आता है, हरूफ मुताबिकत, हरूफ मुताबिकत पे मैं लेक्चर दे चुका हूं, वो आपको इसी चैनल पे मिलेगा। और स्टूडेंट्स, मैं निसाबी किताब में भी आपका इसका तारुफ रमूज़ औकाफ का बहुत अच्छा लिखा हुआ है, और मैं ये चाह रहा हूं कि मैं उसको पढ़ के सुनाऊं कि रमूज़ औकाफ की अलामतों के बगैर तहरीर में निखार नहीं आता। ये असल में वो अलामतें हैं जो एक जुमले को दूसरे जुमले से या किसी जुमले को एक जुमले के एक हिस्से को दूसरे हिस्से से अलहदा करें। रमूज़ औकाफ की मदद से पढ़ने वाले को मालूम पड़ता है कि जुमले को किस तरह पढ़ना है या जुमले के किस हिस्से को किस तरह अदा करना है और कहां कहां और किस कदर तवक्कुफ करना है। ठीक है, अगर ये अलामतें ना हो तो अलामत जो है, इबारत जो है वो अल्फाज व हरूफ का एक मलगूबा सा बन जाएगी और उसमें कोई, और मैंने एक इबारत पढ़ी भी थी एक जगह पे, मुझे बड़ा एक मज़ाह मज़ाहिया इबारत लिखी हुई थी और उसमें रमूज़ औकाफ बिल्कुल नहीं थे और कौन सी चीज़, कौन सा जुमला किसके साथ लगा हुआ था और जो पढ़ने वाला था वो ख़त पढ़ रहा था उसको समझ ही नहीं आ रही थी कि क्या हो रहा है। तो स्टूडेंट्स, इसका मफहूम समझने में दुश्वारी पेश आए, उनके ना होने से इबारत के खलत मलत होने का अंदेशा भी रहता है। रमूज़ औकाफ का फ़ायदा यह है कि इसकी वजह से पढ़ना जो है वो आसान हो जाता है, नज़र को सुकून मिलता है और पढ़ने वाला जुमले के हर जुज़ की अहमियत को जान लेता है। स्टूडेंट्स, रमूज़ औकाफ जो है बेसिकली जो ये टॉपिक जो मैं आज पढ़ाने जा रहा हूँ, इसकी अहमियत छठी क्लास से जैसे ही हम इबारत लिखना शुरू करते हैं, बल्कि तीसरी चौथी से भी, और इसकी अहमियत स्टार्ट हो जाती है। लिहाजा ये मैं यही समझता हूँ कि ये शशम और हफ्तम और हश्तम और नहम दहम और साल अव्वल साल दोम के तलबा के लिए, even B A B S C और मास्टर्स लेवल के स्टूडेंट्स के लिए भी बहुत एक टॉपिक ज़बरदस्त होगा जिसको आप लोग देख लें। स्टूडेंट्स, रमूज़ औकाफ का आगाज़ बगदाद, दमिश्क और उंदलस के अरब उलमा ने किया। बाद में अहले यूरोप ने उलमाए उंदलस की तकलीद की और इसको फिर अपने हाँ राइज कर लिया। दुनिया की कमोबेश हर इल्मी और अदबी ज़ुबान में रमूज़ औकाफ का जो इस्तेमाल है वो किया जा रहा है। स्टूडेंट्स, उर्दू में सबसे पहले मौलाना हाली, मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली ने इसका इस्तेमाल किया और कहाँ पे किया जी? यादगार गालिब में किया। और इन अलामात के बारे में सबसे पहले सर सैयद अहमद खान ने तहज़ीबुल अखलाक में अपने ख्यालात का इजहार किया। यानी हमारे जो असलाफ हैं, हमारे जो बड़े हैं, उर्दू अदब के जो बड़े हैं, वो इसका जिक्र करते रहे। और उसके बाद फिर मौलाना इस्माइल पानीपती ने इस मजमून को अपने मुरत्तब करदा मकालात सर सैयद की सातवीं जिल्द में इसको जगह दी। और सर सैयद के बाद मौलवी निज़ामुद्दीन हसन नानौतवी ने एक किताब औकाफुल इबारत लिखी स्टूडेंट्स, और मौलवी सैयद मुमताज़ अली ने इस पर एक मजमून लिखा। और बाद अज़ां डॉक्टर अब्दुस सत्तार सिद्दीकी ने उर्दू रस्मुल ख़त में इस्लाह के उन्वान से एक मजमून तहरीर किया। और आखिरकार मौलवी अब्दुल हक के हवाले से कवायद किरात की जो है वो मंजूरी दी। तो ये जो एक शॉर्ट सा मैंने आपको एक पैराग्राफ पढ़ के मैंने आपको एक नॉलेज जो है वो कंसीव कर दिया है कि आपके सामने है, ताकि जो इन किताबों से इस्तिफादा करना चाहता है वो इन किताबों से भी इस्तिफादा कर दे, क्योंकि इल्म की बात को हमेशा शेयर कर देना चाहिए और इल्म किसी के भी काम आ सकता है। इल्म अल्लाह की तरफ से है और अल्लाह इल्म और नूर का मुरक्का है, मुरक्कब है। और स्टूडेंट्स याद रखिएगा कि अब मैंने इसको इस अंदाज में मैंने रखा है क्योंकि मेरी जो ज़्यादातर इंटेंशन है, जो मेरा ज़्यादातर फोकस है वो है साल दोम। तो उसमें मैं स्टूडेंट्स को भी बताऊंगा कि इसको जो Sakta को मैंने एक इसमें बंद किया है, ये इसका मतलब है कि इसमें सात के करीब या आठ के करीब एमसीक्यूज को भी मैंने कवर कर लिया है, जिसका जिक्र मैं इस लेक्चर के लास्ट में आपको करूंगा ताकि आप लोगों को अंदाजा हो जाए। एक से दो मिनट में मैं आपको बताऊंगा कि इसी में इसके एमसीक्यूज आ जाएंगे, यानी कसीरुल इंतखाबी सवालात इसी में आ जाएंगे, ठीक है। तो स्टूडेंट्स ये टोटल आपके जो सिलेबस है उसमें 11 हैं, लेकिन ये nidaiya, fajaya, इस्तिजाबिया को कुछ लोगों ने एक भी कंसीडर किया हुआ है, कुछ लोगों ने इसको लिखा नहीं हुआ और कुछ जगहों पे इसको अलहदा अलहदा भी लिखा हुआ है। मैंने उसको अलहदा कर दिया है। टोटल ये 12 हैं आपके सिलेबस में। बाकी भी हरूफ रमूज़ औकाफ की अलामतें हैं, लेकिन वो आपके सिलेबस में शामिल नहीं हैं और वो नहीं आती हैं आपके सिलेबस में। यही जो आपकी किताब में लिखी हुई हैं यही आपके सिलेबस में शामिल हैं। स्टूडेंट सबसे पहले मैंने देखें एक चीज यहां पे मैंने ऐड किया है कि नाम लिखा है, मैंने अलामत लिखी है कि वो अलामत है क्या, मैंने मुतबादिल नाम लिखा है ताकि बोर्ड के पेपर में आप किसी हवाले से भी कंफ्यूजन का शिकार ना हो जाए और आपको अच्छे तरीके से याद हो जाए और आप अच्छे मार्क्स लें और दुआ दें, ठीक है। और असल चीज आपकी दुआएं हैं जो जो अल्लाह का शुक्र है कि हमें एक्टिव रखती हैं। और अंग्रेजी नाम मैंने इसका लिखा है, इसकी तारीफ लिखी है मुख्तसर, वो लंबी तारीफ नहीं क्योंकि मारूजी है, टाइम कम होता है। तारीफ लिखी है, इस्तेमाल लिखा है, मैंने इसकी मिसालें लिखी हैं, ठीक है। अब यहां हम आगे चलते हैं स्टूडेंट्स के Sakta, Sakta क्या है? Sakta ये देखें स्टूडेंट्स, ये Sakta है और पहली अलामत, और इसकी अलामत ये है, उल्टा हुआ होता है ये, और इसको वक्फे खफीफ कहते हैं, मुख्तसर तरीन ठहराव, हल्का सा waqfa. और अंग्रेजी नाम है इसका Comma, कहते हैं ना वो कोमे में चला गया, वो सकते में चला गया। और इबारत में ये सबसे मुख्तसर तरीन ठहराव कहलाता है और इबारत में ये बेसिकली अस्मा को अलग करने के लिए इस्तेमाल होता है। और साथ ही मैंने लिख दिया, देखें दुर्राब, जवाद, अम्मार और हामिद दोस्त है। तो ये दुराब और जवाद और अम्मार के बीच में ये जो अलामत लगी हुई है ये Sakta की अलामत है, ये Comma की अलामत है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स आगे चलते हैं, आगे हम लोग पढ़ते हैं waqfa. इसके बाद waqfa में उल्टा हुआ और नीचे एक डॉट है, नीचे एक निस वक्फ इसको मुतबादिल नाम है इसका, semi colon इसको इंग्लिश में कहते हैं। Sakta से ज्यादा ये ठहराव, यानी Sakta से कुछ ज्यादा ठहराव हो जाता है। मैं आपको यहां पे अपना बोल के भी बताऊंगा आप लोगों को, ताकि खुद ही अंदाजा हो जाए, आप अच्छे तरीके से इसको लिसन कर लें। जुमले के लंबे अज्जा को अलग करने के लिए, जुमले में जो छोटे छोटे लंबे अज्जा आते हैं उनको अलग करने के लिए हम लोग ये अलामत इस्तेमाल करते हैं। ये देखें, लाहौर पंजाब का, कराची सिंध का, क्वेटा बलोचिस्तान का दारुल हुकूमत है। तो इसमें कौन सी अलामत लगी हुई है स्टूडेंट्स? वक्फे की। आगे आ जाता है जी rabta. rabta जो है बेसिकली ताल्लुक से है, waqfa जो है बेसिकली रुकने से है, और Sakta जो है वो किसी चीज का बेहिसो हरकत होने से है, यानी कि उसके मानी भी मैं आप लोगों को साथ साथ, ये सारे अरबी के लफ्ज हैं और अरेबिक चूंकि ये लफ्ज इस्तेमाल हो रहे हैं इसलिए मैं सारा उसको मैं साथ साथ बता रहा हूं आपको। rabta है जी, rabta में ये इसको colon कहा जाता है, वक्फे लाजिम इसका मुतबादिल नाम है, ठीक है, रब्त से है, ताल्लुक से है, और waqfa से ज्यादा ठहराव, यानी कि Sakta जो है वो मुख्तसर तरीन ठहराव, उससे बड़ा ठहराव waqfa हो जाता है, उससे बड़ा ठहराव जो है वो rabta हो जाता है। और स्टूडेंट्स इसका इस्तेमाल क्या है कि जब दो जुमलों में ताल्लुक जाहिर करना हो तो फिर ये अलामत लगाई जाती है। किसी ने सच कहा है, सांच को आंच नहीं। अब ये देखें, यहां मैं आपको एक थोड़ा सा स्टे करके मैं एक चीज बताता हूं, आप लोग गौर कीजिएगा कि ये किस तरह Sakta, waqfa और उसमें आपस में थोड़ा थोड़ा ज्यादा ठहराव है। देखिएगा जरा, दुर्राब, जवाद, अम्मार और हामिद दोस्त हैं। देखिए मैंने थोड़ा थोड़ा सा waqfa लिया, अब देखिए थोड़ा सा ज्यादा waqfa आएगा, यानी एक सांस का हो जाएगा तकरीबन। लाहौर पंजाब का, कराची सिंध का, क्वेटा बलोचिस्तान का दारुल हुकूमत है। देखिए उससे बड़ा waqfa हो गया। अब देखिए ये उससे भी बड़ा waqfa हो जाएगा। किसी ने सच कहा है, सांच को आंच नहीं, थोड़ा सा स्टे दिया, ताल्लुक जोड़ा और उसको रब्त में बना लिया। स्टूडेंट्स नेक्स्ट आ गया जी khatma. khatma आपको पता है full stop जिसको आप लोग इंग्लिश में कहते हैं, ये dash की अलामत होती है इसके लिए, और ये वक्फे मुतलक है, पक्का waqfa, बिल्कुल waqfa, full stop इसको कहते हैं, dash इसको कहते हैं इंग्लिश में। इबारत में मुकम्मल ठहराव, इबारत या जुमले में मुकम्मल ठहराव आता है तो फिर इसको मुकम्मल जुमले के खात्मे पर, और स्टूडेंट्स मुखफ़्फ़ात में, ठीक है ना, आल पाकिस्तान वुमेन एसोसिएशन जो है वो अपवा जिसको कहते हैं, पाकिस्तान एयरफोर्स वुमेन एसोसिएशन पफवा जिसको कहते हैं, इस तरह मुखफ़्फ़ात होते हैं, एमबीबीएस होते हैं जैसे कि मैंने ये लिखा है। तो मुकम्मल जुमले के खात्मे पर ये लगाए जाते हैं। ये देखें मुकम्मल जुमला, शाह मीर ने काम कर लिया है, ये मुकम्मल जुमला है, और यहां पे इसके बाद जो है इसकी full stop की यानी कि khatma की अलामत आ गई। अब मुखफ़्फ़ात की अलामत मैंने यहां पे लिखी एम बी बी एस, तो एम बी बी एस में जो बीच में ये जो डैशेस लगी हैं ये होता है khatma, ठीक है। बोर्ड आपको ज्यादातर क्वेश्चन मुखफ़्फ़ात में से करेगा, लिहाजा आप अगर इस लेक्चर को अच्छे तरीके से सुन लेंगे, अपने बुक से पढ़ लेंगे तो बहुत अच्छे तरीके से आपको क्लियर हो जाएगा।
अच्छा स्टूडेंट्स, उसके बाद है आपका tafseelia. tafseelia की अलामत यह है जी, colon and dash, colon and dash, इनको मिला के ये बना, और इसका मुतबादिल नाम कोई नहीं है। colon एंड dash इसका इंग्लिश में नाम है, और इबारत में किसी बात की वजाहत करने के लिए, जब आप किसी बात की वजाहत करते हैं, भाई बाजार से ये सामान ले आओ, कौन सा, चीनी, पत्ती, आटा, दालें वगैरह, ठीक है। तो जब जुमले में काफी बातें मुसलसल लिखनी हो, ये देखें सच बोलने के फवायद हैं, इसके बाद ये अलामत लगेगी, इज्जत बढ़ती है, एतमाद बढ़ता है, ठीक है। पाकिस्तान के पांच सूबे हैं, ठीक है, वो जो सूबा सरहद, सूबा खैबर पख्तूनख्वा है, सूबा पंजाब है, सूबा बलूचिस्तान है, सूबा सिंध है, सूबा गिलगित बल्तिस्तान है। तो ये आप लोगों ने अपने ज़हन में रखना है जब आपने किसी चीज़ की तफसील बयान करनी है, जब आपने किसी चीज़ को बयान करना है, मुसलसल बातें लिखनी है, तो ये tafseelia हो गया। स्टूडेंट सवालिया कहते हैं, देखें क्वेश्चन मार्क, इस्तिफामिया इसको कहते हैं सवालिया को, और साइन ऑफ इंटेरोगेशन या क्वेश्चन मार्क इसको कहते हैं। इबारत में कुछ दरियाफ्त करने के लिए स्टूडेंट्स बेसिकली सवालिया इस्तेमाल होता है। सवालिया जुमले के आखिर में लगाई जाती है ये अलामत। देखें शमाज ने कब घर आना है, इसके बाद देखें अब ये चूंकि कुछ चीज दरियाफ्त की गई है और इसका जो है वो क्वेश्चन मार्क लगा, हमजा किधर गया हुआ है, तो इसके बाद भी जो अलामत लगी है वो साइन ऑफ इंटेरोगेशन, ये कहते हैं इंटेरोगेशन करना, किसी से कुछ पूछना, कुछ दरियाफ्त करना। स्टूडेंट्स इसके बाद nidaiya है। nidaiya निदा से है, निदा कहते हैं पुकार को, ठीक है, और ये इसकी अलामतें तीनों की एक हैं, ये तीनों साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन है, लेकिन इसमें थोड़ा सा मामूली मामूली सा फर्क है, लिहाजा मैंने इस्तेजाबिया भी लिख दिया आप लोगों के लिए ताकि आप इस्तेजाबिया को, इस्तेजाबिया यानी कि ताज्जुब, अब मैंने इसको अलहदा इसलिए किया ताकि कोई स्टूडेंट कंफ्यूज ना हो जाए और वो पेपर में अच्छे तरीके से अपना जो है वो पेपर हल कर सके और अच्छे मार्क्स ले सके। स्टूडेंट्स इबारत में किसी को पुकारने के लिए, जुमले में किसी को पुकारना अगर मकसूद हो तो nidaiya लगाया जाता है, जैसे कि या अल्लाह हमारी मदद फरमा, इलाही तेरा ही आसरा, ठीक है। और अगर स्टूडेंट्स ये fajaya होगा तो इसमें यह अलामत है, इसका मुतबादिल नाम नहीं है, इसको साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन ही कहते हैं। इबारत में किसी कैफियत के लिए, कैफियत को जाहिर करने के लिए, कैफियत कौन सी, खुशी गम की या उदासी की किसी कैफियत को, ये देखें आह, तो इसके बाद ये अलामत लगी क्योंकि आह जो है हर्फ़ तासुफ है, आह मेरा भाई मुझसे बिछड़ गया, तो ये गम की इबारत है, लिहाजा इसके बाद ये अलामत लगेगी। तो स्टूडेंट्स ये भी हो गया। और उसके बाद स्टूडेंट्स इस्तेजाबिया आ गया। इस्तेजाबिया जो है इसको भी साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन कहते हैं और इसकी मुतबादिल नाम नहीं है, और ये mark of exclamation ही कहलाएगा और इसकी अलामत वही है जो मैंने लिख दी है। भारत में हैरत और ताज्जुब के लिए ये इस्तेमाल होता है और इसके अलावा देखें, ओह आज तुम कैसे जल्दी पहुंच गए, यानी कि ताज्जुब का, एक हैरत का इजहार जो है इसमें मौजूद है स्टूडेंट्स। तो आपने कोशिश करनी है कि इन चीजों को बहुत अच्छे तरीके से आप पहचान भी लें, समझ भी लें और सीख भी लें। qosain, देखें ब्रैकेट्स को कहते हैं, ब्रैकेट्स खतूत वहदानी, देखें इसका मुतबादिल नाम है खतूत वहदानी। देखें अगर बोर्ड ने कोई जुमला पूछ लिया स्टूडेंट्स आपसे और नीचे ब्रैकेट भी ना लिखा लफ्ज और qosain भी ना लिखा लफ्ज और नीचे लिख दिया खतूत वहदानी, अब जिस स्टूडेंट को तो इस तक रसाई नहीं होगी तो वो तो गलत कराएगा, उसको क्या पता कि खतूत वहदानी को ब्रैकेट कहते हैं या qosain कहते हैं। तो स्टूडेंट्स ब्रैकेट्स और इबारत के किसी हिस्से को नुमाया करने के लिए, इबारत के जब हम किसी हिस्से को नुमाया करने की कोशिश करते हैं तो हम फिर क्या लगाते हैं, qosain लगाते हैं, ब्रैकेट्स लगाते हैं, खतूत वहदानी लगाते हैं। स्टूडेंट जुमला मोतरजा क्या होता है, ये एक चीज हमेशा याद रखिएगा कि जुमला मोतरजा इबारत में आने वाला एक ऐसा जुमला होता है स्टूडेंट्स कि जिसको अगर वो बेसिकली वो किसी जुमले के तसलसल और उसकी वजाहत के लिए इस्तेमाल होता है, लेकिन अगर हम उसे ना भी पढ़े तो जुमले की सेहत और फसाहत पे कोई फर्क नहीं पड़ता। इसको कहते हैं जुमला मोतरजा। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं आप लोगों को कहूं कि हकीम अजमल खान, और इसके बाद मैं ब्रैकेट qosain लगा दूं और कहूं कि जो एक नहायत अच्छे अदीब थे, और आगे लिख दूं कि वो गरीबों की का मुफ्त इलाज किया करते थे, तो वो अदीब लिखना, यानी इसको अगर मैं ना भी करूं तो अगर मैं पढ़ दूं हकीम अजमल खान गरीबों का मुफ्त इलाज किया करते थे, इसका मैंने लिखा भी हुआ है, और तो तो ये कोई इतना खास जुमले की फसाहत में कोई फर्क नहीं आएगा। तो qosain खतूत वहदानी इबारत के किसी हिस्से को नुमाया करने के लिए जुमला मोतरजा का मैंने आपको बता दिया। और इसमें अलामा इकबाल, ये देखें अलामा इकबाल, अब ये जुमला मोतरजा में लिखा हुआ है जो हमारे कौमी शायर हैं। जुमला मोतरजा का मतलब है कि अगर उसको लिख दिया जाए तो जुमले की वजाहत हो जाती है, ना पढ़ा जाए तो कोई मसला नहीं है। तो एक मुफक्किर थे, देखें अलामा इकबाल एक मुफक्किर थे, अब मैंने नहीं पढ़ा तो जुमले की सेहत नहीं गिरी, जुमले की फसाहत जो है वो नहीं गिरी, ठीक है। स्टूडेंट्स wawain आ जाता है, wawain उल्टे पेश हैं, इन्वर्टेड कॉमास जिनको कहा जाता है, इन्वर्टेड कॉमास इनका मुतबादिल नाम नहीं है। उल्टे कोमे अक्सर लोग कहते हैं उल्टे कोमे उल्टी पेश हैं, लेकिन मैंने नहीं लिखा क्योंकि वो वाज़े तौर पे क्लियर नहीं था किसी अहले सुखन से। और इबारत के किसी हिस्से को उजागर करने के लिए, जब आप इबारत के किसी हिस्से को जरा नुमाया करते हैं, मुनफरिद करते हैं, मुमताज करते हैं, उजागर करते हैं। अब देखें इसमें एक और चीज मैंने इसके इस्तेमाल में लिखी, किसी शख्सियत के कौल को हूबहू लिखने के लिए हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत माँ के कदमों तले है, ठीक है। तो इसके दोनों तरफ जो है वो इन्वर्टेड कॉमास जो है वो लगेंगे और ये फिर जुमला जो है वो मुकम्मल हो जाएगा। तो यानी इसके इनके कौल को, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल को हमने बिल्कुल इन्वर्टेड कॉमास में लिख दिया। अगर कायदे आजम ने फरमाया काम काम और बस काम, ठीक है। और ये भी देखें कि मुझे काम काम और बस काम से याद आ गया कि आ, मैंने आ, एक जगह मैं अक्सर स्टूडेंट से ये बात कर रहा होता हूँ कि कायद आज़म का जो एक कॉल था, काम काम और काम, तो कायद आज़म ने तो उर्दू वाला काम कहा था, लेकिन ये कॉम इंग्लिश वाला काम समझ के बैठ गई, C A L M calm calm and and और काम यानी कि सुकून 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 और सुकून। तो सुकून से हम लोग बैठे होते हैं। कायद आज़म को तो दुनिया भर के जो लोग हैं वो एक मुकर्रब मानते हैं कि सारी ज़िंदगी स्ट्रगल में गुजरी, जिस पेशे में गए, जिस जगह पे गए, सियासत में आए तो मुकाम हासिल कर लिया, अगर वो जिस शोबे में आए तो कामयाब इंसान की निशानी होती है वो जिस शोबे में भी चला जाए, क्योंकि उसने मेहनत करनी होती है और उसने अपने आप को आगे लेके चलना होता है स्टूडेंट्स, ठीक है। और स्टूडेंट्स आगे आ गया जी खत। खत कहते हैं, ये इसका निशान होता है, इसकी अलामत है, लकीर इसको कहते हैं, इंग्लिश में इसको लाइन बोलते हैं। इबारत में किसी हिस्से को मुमताज करने के लिए, ये भी तकरीबन उससे मिलती जुलती है, पुराने मुसन्निफ इसको लिखा करते थे, आजकल इन्वर्टेड कॉमाज और ब्रैकेट्स के तौर पे लिखा जाता है। और मैं एक और चीज wawain के हवाले से बता दूं, यहाँ सॉरी qosain के हवाले से कि स्टूडेंट्स अगर अगर जुमले में कोई इंग्लिश का यानी किसी और ज़ुबान का लफ्ज आता है उसको भी हम फिर ब्रैकेट्स में लिखते हैं, ये भी आपका एमसीक्यू बन सकता है, जैसे कि जमहूरियत और उसके आगे मैं लिखूं डेमोक्रेसी, ठीक है, तो जमहूरियत डेमोक्रेसी सियासत का हुस्न है, तो मैं उसको जो डेमोक्रेसी लिखूंगा उसमें मैं ब्रैकेट लगा दूंगा। तो नेक्स्ट मैं ये पढ़ रहा था कि खत, लकीर, लाइन इबारत में किसी हिस्से को मुमताज करने के लिए, जुमले के किसी एक हिस्से को जुदा और मुनफरिद करने के लिए स्टूडेंट्स ये अलामत इस्तेमाल होती है, जैसे कि शायर मजदूर एहसान दानिश अजीम शायर थे। तो स्टूडेंट्स ये आपका रमूज़ औकाफ था और मेरी कोशिश है कि जितना उस सवाल की वर्थ है, जितना स्टूडेंट्स के पास टाइम है, जितना मुख्तसर मगर जामे लेक्चर हो सके, मैं उसको तरतीब देता हूँ, सोचता हूँ, उस पर थिंकिंग करता हूँ कि स्टूडेंट का जो एक एक लम्हा, एक एक पल, एक एक मिनट जो है वो कीमती है और आप लोगों का, और आप लोग स्टूडेंट्स पढ़ते रहिए और पढ़ने को अपना जो है ज़िंदगी का एक अमल बना लीजिए, क्योंकि पढ़ाई में इल्म से ही आपने तरक्की करनी है, इल्म से ही आपके वालिदैन और आपके असातिज़ा ने खुश होना है। इल्म का चिराग जलेगा ही तो पाकिस्तान जो है वो रोशन, पाकिस्तान जो है वो मज़ीद रोशनियों की तरफ जाएगा। तो students thank you so much, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।